अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज की रेसिपी है विंटर स्पेशल methi ka paratha. ये बहुत ही Tasty होता है खाने में, साथ में काफ़ी healthy होता है। आप इसे बना के जो है रख भी सकते हैं, स्टोर भी कर सकते हैं लंबे टाइम के लिए। इसी तरीके से सॉफ्ट रहते हैं। तो चलिए अब हम इन्हें बनाना स्टार्ट करते हैं। methi ke parathe बनाने के लिए हमें चाहिए मेथी। मेथी को जो है अच्छी तरीके से पानी में धो लें, चार से पाँच बार इसे पानी में धो लें और इसके बाद इस तरह की किसी भी छन्नी में करके रख दें ताकि जितना भी पानी हो मेथी का सारा निकल जाए। और उसके बाद इसे जो है फाइनली चॉप कर लें। मेथी के पराठों के लिए जो मेथी होती है उसे बहुत फाइनली चॉप करना होता है। और इसके अलावा हमें एक पेस्ट तैयार करना है, उसके लिए हमें चाहिए हरा धनिया, ये Handful हरा धनिया है। और हमें चाहिए वन इंच अदरक का टुकड़ा, हरी मिर्चें, तीन हरी मिर्चें चाहिए और एक लाल मिर्च। और हमें चाहिए चार गार्लिक क्लोव्स, ये बड़ा लहसुन था तो मैंने चार लिए, छोटे हैं तो आप ज़्यादा ले लीजिएगा। एंड वन टीस्पून ज़ीरा। और इसका जो है एक हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। तो चलिए अब आटा गूंदना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसे एक बोल में ऐड कर देंगे दो कप गेहूं का आटा। अब इसमें हम शामिल करेंगे मेथी जो हमने काट के रखी थी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। बेसन को डालने के बाद इसमें जाएंगे पाउडर्ड स्पाइसेस। पाउडर स्पाइसेस में मैंने यहाँ पे लिया है half teaspoon red chilli powder, half teaspoon haldi powder, one teaspoon coriander powder, half teaspoon garam masala and one teaspoon salt. अब इन सारी चीज़ों को जो है इसमें ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये ग्रीन पेस्ट। ये ग्रीन पेस्ट वो है जो चीज़ें मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी, उसको जो है पीस लिया था। और अब इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी जो है हमें इसमें पानी नहीं डालना है, सिंपली इसी तरीके से मिक्स करना है क्योंकि मेथी में भी पानी है और जो हमने ग्रीन पेस्ट तैयार करा है इसमें भी पानी है। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे जिस हिसाब से ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे OIL. तो यहाँ पे मैं थ्री टेबल स्पून इसमें OIL ऐड कर रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। ऐड करेंगे पानी, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम इसका आटा गूंद लेना है। एक साथ ज़्यादा पानी ऐड ना करें। जो मेथी के पराठों का आटा है वो ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड होता है ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, एक मीडियम सॉफ्टनेस का आटा गूंदा जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा इसे सॉफ्ट कर देंगे तो जब बेलते हैं इस पराठों को तो वो बहुत ज़्यादा स्टिक करते हैं। अब इसी तरीके से इसे हम तीस से चार मिनट के लिए गूंद लेंगे। जितना अच्छा आप आटा गूंद देंगे उतने ही अच्छे पराठे सॉफ्ट बन के तैयार होंगे। और यहाँ पे हमारा आटा एकदम गूंद के रेडी हो चुका है। अब हम जो है इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो इसके लिए अब हम आटे के ऊपर लगा देंगे OIL ताकि जो है आटे की सरफेस ड्राई ना हो। और उसके बाद हम इसे किसी भी कपड़े से ढक देंगे और तीस से चालीस मिनट के लिए इसी तरीके से रेस्ट करने देंगे। तो यहाँ पे हमारे आटे को रखे हुए चालीस मिनट हो गए हैं और ये एकदम सॉफ्ट हो गया है। बस हम एक बार फिर से इसे जो है दो से तीन मिनट के लिए गूंद लेंगे इसी तरीके से।
और यहाँ पे हमारा डो एकदम तैयार हो गया है। अब हम इसके पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब इस डो में से हम थोड़े थोड़े पोर्शन लेके जो है इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। यहाँ पे इतने आटे में जो है दस मीडियम साइज़ के पराठे बन के तैयार होते हैं। आप अपने हिसाब से, जिस हिसाब से आप मोटा या पतला पराठा बनाना चाहते हो उस हिसाब से पोर्शन लेके इसे तैयार कर लें। और फिर थोड़ा सा आटा डस्ट करके हम इसे किसी भी रोलिंग सरफेस पर रख के इसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे इसे सिंपली बेलना है, इसे जो है एक मीडियम साइज़ का बेल लें। और उसके बाद अब हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे घी। तो यहाँ पे अब हम इसके ऊपर घी अप्लाई कर देंगे और इसके बाद हम इसे फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। और इस तरफ भी हमें घी लगा लेना है। ऐसा करने से जो लेयर्स बनती है पराठे में बहुत अच्छी बनती है। हम यहाँ पे ट्रायंगल शेप का पराठा बना रहे हैं। और अब इसके ऊपर हल्का सा हम इसे डस्ट कर लेंगे आटे के साथ। बहुत ज़्यादा डस्ट ना करें, वरना जब आप पराठा सिकता है तो उसके ऊपर एक बहुत ज़्यादा डार्क सा कलर आ जाता है। तो हल्का सा डस्ट करके अब हम इसे फिर से बेल लेंगे। तो यहाँ पे पराठा बिल्कुल एकदम तैयार हो गया है। अब हम इसे सेक लेंगे। तो सेकने के लिए मैंने दूसरी तरफ पैन को जो है गर्म करने के लिए रख दिया था। जब ये तवा गर्म हो जाएगा तब हम उसके ऊपर जो है पराठे को डाल देंगे। और अब पराठे को हमें दोनों तरफ से सेक लेना है। पहले हम बिना घी अप्लाई करें इसे दोनों तरफ से सेकेंगे और जब दोनों तरफ से पराठा अच्छे से सिक जाएगा उसके बाद हम इसके ऊपर घी अप्लाई करना है। यहाँ पे पराठा दोनों तरफ से सिक गया है। अब हम इस साइड की ऊपर जो है घी लगा लेंगे और घी लगाने के बाद हम इसे जो है इसकी साइड को चेंज कर देंगे और इसे सेक लेंगे जब तक इसके ऊपर एक गोल्डन कलर नहीं आ जाएगा। और इसे जो है खूब अच्छी तरीके से दबा के सेकें ताकि कोने जो है पराठे के वो अच्छे से सेक जाएं। और अब इस साइड पे भी हम घी लगा लेंगे और घी लगाने के बाद हम साइड को चेंज कर देंगे और दूसरी इस साइड से भी हमें इसे पराठे को बहुत अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पे पराठा दोनों तरफ से सिक गया है अच्छी तरीके से। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के सारे पराठों को भी सेम तरीके से तैयार कर लेंगे। पे रेडी हो गए हैं सारे methi ke parathe. आप इसी तरीके से इसे गर्मा गर्म सर्व करें रायते के साथ। और यहाँ पे मैं अचारी आलू के साथ इन्हें सर्व कर रही हूँ। आप इसे चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, या खाली भी ये बहुत ही मज़े के लगते हैं। और ये बहुत ही सॉफ्ट रहता है। देखिए कितना सॉफ्ट ये पराठा बना है, अंदर से बहुत अच्छी इसके अंदर लेयर्स आई हैं। इसी तरीके से ये पराठा जो है ख़राब नहीं होता है। एक से दो दिन के लिए आप इसे ट्रैवल करने जा रहे हो तो आप इस पराठे को बना के लेके जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। ट्राई करके अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करिएगा। और मैं मिलती हूँ फिर एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।